गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज जो हमारी क्लास है वो कक्षा दस की ग्रामर की एक्सरसाइज पे आधारित है। कक्षा दस के लिए ये प्रश्न बैंक दिया है, जिसमें आप नीचे देख सकते हैं राजस्थान एजुकेशन डिपार्टमेंट। तो राजस्थान शिक्षा विभाग की ओर से ये प्रश्न बैंक जारी हुआ है। इस प्रश्न बैंक में जो ग्रामर दी गई है आपके कक्षा दस की, और वो भी सब्जेक्ट इंग्लिश, तो कक्षा दस की सब्जेक्ट इंग्लिश की जो ग्रामर है उसको हम यहाँ स्टडी करेंगे। और आप देख सकते हैं शुरुआत यहाँ पे करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब से हुई है सेक्शन ए में, जो कि ऑब्जेक्टिव बेस्ड है। पहली बार आपको एवेसैदे पर आधारित ग्रामर आई है, एवेसैदे होंगे, लेकिन एवेसैदे वाले क्वेश्चंस की जो करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है उसको मैं थोड़े बाद के लिए रख रहा हूँ। मैं शुरुआत करना चाह रहा हूँ आपकी करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब ही है ये भी, लेकिन ये जो करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब हैं ये दी हुई हैं एक प्रश्न नंबर एक से लेकर के और प्रश्न नंबर चालीस तक की करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब हम डिस्कस कर रहे हैं। इनको जरा हम बात करें। आप आइए जुड़िए मेरे साथ, मेरे यूट्यूब चैनल इसको सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ ही आप बेल आइकन ज़रूर दबाइए। बेल आइकन दबाने से आपको ये फ़ायदा है कि आपको अपडेशन मिलता रहेगा और कक्षा दस का पूरा सिलेबस मेरे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में आपका इंतजार कर रहा है। ग्रामर भी है वहाँ पे, ग्रामर के साथ साथ आपको आ, सारे लेसन्स आपकी गोल्डन रेज के, आपकी पनोरमा के सारे लेसन्स आपको मिलने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक से हम स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक में क्या दिया हुआ है देखिए, द पुलिस, क्वेश्चन नंबर एक हम स्टार्ट कर रहे हैं। The police four thieves last night, तो यहाँ लास्ट नाइट दिया हुआ है। लास्ट नाइट का मतलब पास्ट इंडेफिनेट है, और पास्ट इंडेफिनेट के सकारात्मक में क्या करते हैं हम, सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, इसलिए कैच का क्या हो जाएगा, catched, C A T C H E D, catched हो जाएगा इसका। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा, सेकंड फॉर्म हम कर देंगे, और सेकंड फॉर्म में इसका क्या हो जाएगा, कैच्ड हो जाएगा। पहले का आंसर कैच्ड होगा, सेकंड फॉर्म कर देंगे इसकी। दूसरा प्रश्न आप देखिए, I was I was food when he came in. Came verb की सेकंड फॉर्म दे रखी है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है और वैन से जुड़े हुए हैं दो सेंटेंस। तो जब वह, ये भी मैंने आपको डिस्कस किया हुआ है rule correct form of verb की पूरी टेंस पर मेरी एक वीडियो है, वो आप देखें। तो वैन के साथ जब एक तरफ सेकंड फॉर्म आती है तो दूसरी तरफ पास्ट कंटिन्यूअस आएगा। तो I was was दे रखा है, हमें क्या करना है, इस कुक का कुकिंग करना है, इसमें I N G जोड़ना है हमको, कुकिंग हो जाएगा I was cooking. तो I was cooking food when he came in, जब वह अंदर आया मैं खाना बना रहा था, तो कुकिंग हो जाएगा वॉज कुकिंग। वॉज इसमें दे रखा है, हमें सिर्फ I N G जोड़ना है। तीसरा, it since nine o'clock, since आ गया, सिंस फोर का प्रयोग, सिंस फोर के बाद में टाइम दे रखा है, तो रेन में क्या करेंगे आप, इसको हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में ले लेंगे। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब हैज बीन और have been है, तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, हैज बीन, हैज बीन और रेनिंग, हैज बीन आएगा, पहले हेल्पिंग वर्ब लगाइए आप, हैज बीन और हैज बीन के साथ रेनिंग, I N G भी लगेगी, हैज बीन रेनिंग लिखा नहीं जा रहा है इसमें, तो इसका आंसर, तीसरे का आंसर रहेगा हैज बीन रेनिंग। चौथा आप देखें, I certainly my colleague if I had been there, तो यहां पे क्या आएगा, if I had been there, conditional sentence है, यदि मैं वहां पर होता तो मेरे साथियों की मैं सहायता करता, तो यहां पे क्या आ जाएगा, I would help, I would help, would के साथ हेल्प लग जाएगा, I certainly would help, sorry would have helped आएगा इसमें, would have helped, would have helped, H E L P E D, would have helped, मैंने निश्चित ही मेरे साथियों की सहायता की होती यदि मैं वहां होता, तो इसमें क्या आ जाएगा, वुड हैव हेल्प्ड आ जाएगा इसमें। अगला देखिए पांचवा, stars in the sky at night और ट्विंकल, यहां पे कोई शब्द नहीं दिया हुआ, हमें देखना है कि ये साइंटिफिक फैक्ट है, यूनिवर्सल ट्रुथ भी है ये सेंटेंस कि रात में तारे टिमटिमाते हैं, तो यूनिवर्सल फैक्ट किस में आ जाएगा, प्रेजेंट इंडेफिनेट में, और स्टार्स बहुवचन दे रखा है तो ट्विंकल का ट्विंकल यही शब्द आ जाएगा, इसमें हम एस ई I S भी नहीं लगाएंगे, सीधा twinkle, T W I N K L E, twinkle ही आ जाएगा इसका पांचवें में, क्योंकि ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। छठा देखते हैं, all the students the classroom when the teacher came in, When the teacher came, वही बिल्कुल इसी तरह का सेंटेंस है जैसा दूसरा था हमारा। दूसरा सेंटेंस when के साथ सेकंड फॉर्म आई हुई है तो हम क्या करेंगे इधर? पास्ट कंटिन्यूअस का प्रयोग करेंगे। ऑल द स्टूडेंट्स और ऑल द स्टूडेंट्स के साथ में क्या आ जाएगा? वर वर डूइंग आ जाएगा इसमें। वर डूइंग वर डूइंग का प्रयोग होगा। All the students were doing the classroom when the teacher came in तो इसमें वर डूइंग आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात, महेश खाली जगह टुमारो फ्रॉम पटना टुमारो आ गया है तो टुमारो किसमें आ जाएगा? फ्यूचर इंडेफिनेट में। तो महेश के साथ में क्या लग जाएगा? विल और विल के साथ वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म लगेगी तो क्या हो जाएगा? Will come. Mahesh will come tomorrow from Patna तो will come आएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, आठवां। The patient before the doctor came before after का प्रयोग है। बिफोर के बाद में वर्ब की सेकंड फॉर्म आई हुई है तो बिफोर से पहले क्या आ जाएगा? हैड थर्ड फॉर्म और हैड थर्ड फॉर्म में क्या करना पड़ेगा हमको? The patient had died मर चुका था। D I E D died मर चुका था डी और लगेगा। पेशेंट हैड डाइड पेशेंट मर चुका था हैड डाइड आ जाएगा और फिर बिफोर आफ्टर का प्रयोग आप जानते ही एक तरफ़ सेकंड फॉर्म आएगी, एक तरफ़ हैड थर्ड फॉर्म आएगी। इसके बाद आप नौवां प्रश्न देखें। I saw that policeman the thieves मैंने देखा कि सिपाही चोर का पीछा कर रहे थे। तो ये सिंपल सेंटेंस है, पास्ट में चालू हुआ है तो पास्ट में ही हम इसको रखेंगे। और यहाँ पे प्रोसेस कंटिन्यू है, क्योंकि चेज आ रहा है, चेज मीन्स पीछा करना। तो पुलिसमैन चोरों का, मैंने देखा पुलिसमैन चोरों का पीछा कर रहे थे तो पुलिसमैन दे रखा है वर। पुलिसमैन, क्योंकि यहाँ पे बहुवचन है, पुलिसमैन वर चेजिंग, और केवल पुलिस आता तो वॉज़ लगता। यहाँ पे क्या आएगा? पुलिसमैन वर, क्योंकि यहाँ पे एम ई एन बहुवचन बना के दिया है इसने, तो the policeman were chasing. I saw that policeman were chasing, were chasing आ जाएगा इसमें। दसवां प्रश्न देखते हैं। He is a very rude person, वो बहुत ही बेकार आदमी है। आई हिम नॉट हेल्प, मैं उसकी सहायता नहीं करता हूँ। He is a very rude person, मैं उसकी सहायता नहीं करता हूँ या फिर मैं उसकी सहायता नहीं करूँगा। He is a very rude person, I will not help. यहाँ पे क्या आ जाएगा? Will not help.
बहुत बेकार आदमी है, मैं उसकी सहायता नहीं करूँगा। He is a very rude person, I will not help, मैं सहायता नहीं करूँगा उसकी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? Will not help. Ekta was reading the newspaper, यहाँ पे एक तरफ वॉज रीडिंग आ गया है और फिर वैन आ गया है, तो बिल्कुल दूसरे के जैसा ही है ये भी। एक तरफ वैन के साथ वॉज रीडिंग आ गया तो दूसरी तरफ क्या आएगा? वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी। तो देखें हम वर्ब की सेकंड फॉर्म एंटर लिखा हुआ है प्रश्न नंबर 11 में, तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे? एंटर की जगह पे क्या आ जाएगा? एंटर्ड। प्रश्न नंबर 11 की यदि बात करें तो क्या आ जाएगा? एंटर्ड, क्योंकि वैन दे रखा है और वैन के एक तरफ यहाँ पे एकता वॉज रीडिंग और वैन दे रखा है, तो Ekta was reading the newspaper when Nidhi enter का क्या हो जाएगा? Entered, E N T E R E D, entered हो जाएगा, सेकंड फॉर्म में हो जाएगा ये। प्रश्न नंबर 12 देखिए आप, the minister of defence doctor Kalam on the grand success of the missile. The minister of defence, रक्षा मंत्रालय के जो मंत्री थे, कॉन्ग्रेचुलेट, डॉक्टर कलाम अभी है नहीं, बधाई दी होगी पहले जब डॉक्टर कलाम जीवित थे, तो ये पास्ट का गया सेंटेंस, तो पास्ट में क्या करेंगे हम इसको कॉन्ग्रेचुलेटेड, ईडी जोड़, डी जोड़ देंगे इसमें, यहाँ पे डी जुड़ जाएगा और यही हमारा आ जाएगा congratulated, C O N G R A T U L A T E D, congratulated. तो इसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म आ जाएगी क्योंकि कलाम अभी है नहीं, पहले थे तो बधाई दी थी कलाम को। Rajiv dropped his mobile, dropped verb की सेकंड फॉर्म आ गई, Rajiv dropped his mobile while, बिल्कुल वैन के जैसा ही है, जैसा वैन में एक तरफ सेकंड फॉर्म आती है और हम वॉज वर्ब के साथ आईएनजी लगा देते हैं, ऐसे ही वाइल वाले में भी देखिए यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म आ गई dropped, Rajiv dropped his mobile while he was, और बोर्डिंग, बोर्डिंग मीन्स चढ़ना, जब वो बस में चढ़ रहा था, आईएनजी जोड़ देंगे इसमें हम, बोर्डिंग में बोर्ड दे रखा है तो बोर्ड में क्या करेंगे, आईएनजी जोड़ देंगे। When he was boarding in the bus, जब वो बस में चढ़ रहा था तो उसका मोबाइल ड्रॉप्ड, गिर गया था। चौदहवां प्रश्न देखें, last Sunday when Kiran food in the kitchen one of her friend came to visit her, तो यहाँ पे वैन के साथ आ गया, एक तरफ वर्ब की सेकंड फॉर्म दे रखी है तो वैन के साथ दूसरी तरफ हम क्या कर देंगे, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो किरण, आ, किरण वॉज और कुक का क्या हो जाएगा, कुकिंग।
तो यहाँ कुक का क्या हो जाएगा? कुकिंग। तो last Sunday when Kiran was cooking food in the kitchen one of her friend came to visit her. तो यहाँ वैन के साथ जुड़ा हुआ है वाक्य, एक तरफ सेकंड फॉर्म आ गई तो दूसरी तरफ वर्ब की वॉज वर्ब के साथ आईएनजी लग जाएगा। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए आप, प्रश्न नंबर पंद्रह, please avoid, please avoid here, it is a library, please avoid talking here, या फिर please avoid, please avoid, please avoid talking here, it is a library. यहां बात करना बंद कीजिए, ये लाइब्रेरी है, बातचीत से दूर रहिए, यहां अवॉइड कीजिए। Please avoid talking here, it is a library, तो यहां टॉकिंग आ जाएगा। अगला, Neetu her painting before she went to market. तो यहाँ बिफोर आफ्टर से जुड़ा हुआ है सेंटेंस, तो बिफोर आफ्टर से जुड़ा हुआ है तो हम क्या करेंगे, एक तरफ सेकंड फॉर्म आती है और बिफोर आफ्टर से जुड़ा हुआ है तो दूसरी तरफ हैड थर्ड फॉर्म आ जाएगा। ये बिफोर आ गया, वर्ब की सेकंड फॉर्म आ गई, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, Neetu had completed, Neetu had completed her painting. तो यहाँ पे हैड लगेगा और हैड के साथ कंप्लीट का क्या करना पड़ेगा हमें, कंप्लीटेड, नीतू हैड कंप्लीटेड। अगला प्रश्न, Priya left her home early in the morning today, nobody where has she. Priya left her home early in the morning today, nobody where has she gone. तो Priya left her home early in the morning, Priya सुबह ही घर से निकल गई थी। Nobody know where has she gone. Has she gone यहाँ प्रेजेंट में आ गया ये सेंटेंस और ये प्रेजेंट में आ गया तो इसको भी हमें प्रेजेंट में लेना पड़ेगा। नोबडी नोज, कोई नहीं जानता, तो नो में क्या करना पड़ेगा, एस जोड़ना है हमको, तो नोबडी नोज हो जाएगा, कोई नहीं जानता कि वो कहाँ जा चुकी है, नोबडी नोज। तो यहाँ पे क्या होगा, K N O W S, nobody knows where has she gone, कोई नहीं जानता वो कहाँ चली गई है। अगला देखिए, put on your helmets you to enter the danger zone now said the watchman. Put on your helmets, अपने हेलमेट्स पहन लो। यहां पे ये imperative sentence, put on your helmets you are going, imperative से जब भी स्टार्ट होगा सेंटेंस तो आगे आने वाले वाक्य में is M R और I N G लगेगी। तो पुट ऑन your helmets, अपने हेलमेट्स पहन लो। You are going to enter the danger zone now, कि तुम अब डेंजर जोन में प्रवेश करने जा रहे हो। तो यहाँ पे आर और I N G लग जाएगा। Next, the prime minister address the people on the television yesterday आ गया, यस्टरडे पास्ट इंडेफिनेट में है, तो ये क्या हो जाएगा, सेकंड फॉर्म कर दीजिए इसकी, A double D R E double S E D, addressed, addressed हो जाएगा ये वर्ब की सेकंड फॉर्म लगते ही। नेक्स्ट सेंटेंस देखें आप, बीसवां, we see a big snake on the ground while we were cleaning it. While आ गया और इधर वॉज वर के साथ I N G लगा हुआ है, तो हमारा क्या काम होगा, वाइल के साथ जब I N G लग गया और वॉज वर आया हुआ है तो दूसरी तरफ हम सेकंड फॉर्म कर देंगे, और ये सी का सेकंड फॉर्म क्या होगा, saw. We saw a big snake on the ground while we were cleaning it. जब जमीन साफ कर रहे थे तो हमने सांप देखा था। प्रश्न नंबर 21, the date of examination has been declared so the students prepare it these days. These days आ गया है तो these days आते ही प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस चालू हो जाता है। The date of examination has been declared, परीक्षा की तिथि घोषित कर दी गई है, इसलिए विद्यार्थी, अ, इन दिनों तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स के साथ क्या आ जाएगा, आर, और प्रिपेयर में क्या जुड़ जाएगा, I N G, preparing. तो students are preparing for it these days, तो यहाँ पे आर प्रिपेयरिंग होगा इसका आंसर इक्कीसवें का। बाईसवां देखें आप, the farmer divide his property his sons before he died. तो यहाँ पे बिफोर के बाद सेकंड फॉर्म आ गई है, तो बिफोर से पहले आपको हैड थर्ड फॉर्म लगानी पड़ेगी। फार्मर हैड और डिवाइड का क्या हो जाएगा, divided, D I V I D E D, divided. तो हैड डिवाइडेड आ जाएगा इसमें, the farmer had divided.
अगला तेईसवां प्रश्न, the principal distribute the annual prizes tomorrow. Tomorrow आ गया तो फ्यूचर इंडेफिनेट टेंस है, और फिर इसमें क्या लग जाएगा, विल, और डिस्ट्रीब्यूट का डिस्ट्रीब्यूट ही रह जाएगा, will distribute, distribute, और ये होगा हमारा आंसर तेईसवें में will distribute आ जाएगा। प्रश्न नंबर चौबीस देखिए, मोस्ट ऑफ द पीपल, अधिकांशतः लोग, God daily before taking tea, चाय लेने से पहले लोग, अधिकांश लोग भगवान की पूजा करते हैं। तो ये सार्वभौमिक सत्य मान लीजिए आप इसको, डेली भी दिया हुआ है, डेली से प्रेजेंट इंडेफिनेट आ गया, तो प्रेजेंट इंडेफिनेट में आप देखिए कर्ता बहुवचन है तो एस या एस मत लगाइए। मोस्ट ऑफ द पीपल, अधिकांश लोग, तो कर्ता बहुवचन है, अधिकांश लोग, तो ये वर्शिप का वर्शिप आ जाएगा इसमें, W O R S H I P, worship का वर्शिप रह जाएगा। Most of the people worship God daily before taking tea, चाय लेने से पहले भगवान को पूजते हैं। पच्चीसवां प्रश्न, व्हेन द रेन स्टार्टेड, जब बारिश शुरू हुई थी, वी ऑन द रोड, जब एक के बाद दूसरा काम तुरंत हो जाता है, एक के बाद दूसरा काम होता है, तो फिर क्या होगा, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है। When the rain started we were, we, we were standing on the road, आप तो उसी, उसी पे जाइए, व्हेन और स्टैंडिंग, when के साथ सेकंड फॉर्म आई हुई है तो आप तो वर स्टैंडिंग कर दीजिए, यही चल जाएगा, वर स्टैंडिंग। उसमें तो क्या होता है, जब एक एक्शन के बाद दूसरा एक्शन खत्म होता है तब दोनों में पास्ट इंडेफिनेट लगता है। जैसे कि टीचर कक्षा में आया तो विद्यार्थी खड़े हो गए, तो वहाँ पे सेकंड फॉर्म सेकंड फॉर्म लगेगी। यहाँ पे तो क्या है कि व्हेन द रेन स्टार्टेड, जब बारिश शुरू हुई, we were standing on the road, तो I N G जोड़ दीजिएगा, हम सड़क पर खड़े हुए थे। प्रश्न number 26, the postman deliver the post by 11 A M every day, तो यहाँ पे एवरी डे आ गया, रोजाना 11 बजे तक पोस्ट दे देता है, डाक बांट देता है, तो postman by every day, every day present indefinite में आता है, तो इसलिए इसमें तो क्या हो जाएगा, delivers, D I L D E L I V E R S, delivers. तो postman delivers the post by 11 A M every day, रोजाना 11 बजे तक डिलीवर कर देता है, बांट देता है। प्रश्न नंबर 27 देखिए, while the doctor examine the patient there was an uproar in the hall.
जब वाइल से दो सेंटेंस जुड़े हुए हों और दोनों में कंटिन्यूटी शो हो रही हो, दोनों ही सेंटेंस में जब कंटिन्यूटी शो रही शो होती है तो फिर हम क्या करते हैं, दोनों तरफ ही कंटिन्यूअस सेंटेंस यूज कर देते हैं। वाइल द डॉक्टर, जब डॉक्टर एग्जामिन एग्जामिन कर रहे थे पेशेंट मरीज को, जब मरीज को देख रहे थे तो वहां शोर था, तो while the doctor was examining, ING लग जाएगी इसमें, एग्जामिनिंग। जब डॉक्टर मरीज को देख रहे थे तो वहां शोर था, तो कंटिन्यूटी है यहां पे, निरंतर देख रहे थे मरीज को और वहां शोर था। Priyanka to live in this locality recently, recently आ गया, रिसेंटली आते ही प्रेजेंट परफेक्ट में चले जाइए। प्रियंका हैज और बिगिन का क्या हो जाएगा, begun, B E G U N. Priyanka has begun to live, शुरू कर दिया है, हैज बिगन आ जाएगा इसमें। रिसेंटली देखते ही प्रेजेंट परफेक्ट में चले जाइए। Tomorrow is a holiday, the offices, कल की बात कर रहा है तो ऑफिसेज will और रिमेन का रिमेन रह जाएगा, will remain close, तो रिमेन का रिमेन रहेगा, will remain close, कार्यालय बंद रहेंगे, कार्यालय बंद होंगे, कल छुट कल छुट्टी है। प्रश्न नंबर तीस, in her youth she hours before standing the mirror, before before the mirror, in her youth, अपनी जवानी में सी आवर्स घंटों बिताए थे, स्टैंडिंग खड़े होकर, बिफोर द मिरर दर्पण के सामने खड़े होकर घंटों बिताए थे। इन हर यूथ पास्ट की बात हो गई, तो इसमें क्या करेंगे हम, वर्ब की सेकंड फॉर्म स्पेंट कर देंगे इसका, स्पेंड का क्या हो जाएगा, स्पेंट, पास्ट की बात हो गई, पास्ट इंडेफिनेट में चला जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर इकतीस, Bhim threw the ball so hard that all his companions failed to stop it. ये पास्ट इंडेफिनेट में है, यहां पे पास्ट पास्ट सेकंड फॉर्म आई हुई है, तो पूरा सेंटेंस पास्ट में जाएगा। तो यहां पे थ्रो का क्या हो जाएगा, threw, second form, T H R E W. Bhim threw the ball so hard, इतनी तेजी से फेंका, that all his companions failed to stop it, कि सभी साथी उसको रोकने में असमर्थ हो गए थे। प्रश्न नंबर बत्तीस, the pilot came down after the plane came down, verb की सेकंड फॉर्म आ गई और आफ्टर आ गया, तो आफ्टर से पहले वर्ब की सेकंड फॉर्म आ गई, तो आफ्टर के बाद क्या आएगा, हैड थर्ड फॉर्म। तो यहां पे प्लेन हैड और landed, L A N D E D, landed, तो यहां पे क्या आ जाएगा, हैड लैंडेड।
जब प्लेन उतर गया तो फिर पायलट नीचे आ गया था। तो हैड लैंडेड आ जाएगा इसमें, क्योंकि एक तरफ़ सेकंड फॉर्म आई हुई है। क्वेश्चन नंबर तैतीस देखिए, Vivek with his friends Imtiaz go to Indore by the tonight by the night bus today. Vivek with his friend Imtiaz, Vivek अपने दोस्त इम्तियाज़ के साथ to Indore by the night bus today, आज रात की बस से इंदौर जा रहा है। तो is is going, इसमें क्या आ जाएगा? Is going. तो विद से जब दो कर्ता साथ में जुड़ते हैं तो हमें पहले वाले कर्ता के अनुसार हेल्पिंग वर्ब लगानी है। वैसे इम्तियाज़ भी एक वचन है, तो विवेक के हिसाब से हेल्पिंग वर्ब लगा दी हमने। Vivek with his friend Imtiaz is going to Indore by the night bus today, आज रात की बस से इंदौर जा रहा है। अगला प्रश्न चौंतीसवां, चालीस प्रश्न है टोटल इसमें। I watch a very interesting film now, now आ गया, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, तो क्या आ जाएगा? I am, और वॉच का क्या हो जाएगा? Watching. I am watching, I am watching a very interesting film now, मैं एक अब एक अच्छी फ़िल्म देख रहा हूँ। अगला प्रश्न थर्टी सिक्स, थर्टी फाइव देखिए। My husband like tea for breakfast, नाश्ते में चाय पसंद करते हैं, ये उनकी आदत है, हैबिचुअल एक्शन को शो कर रहा है, और हैबिचुअल एक्शन आता है प्रेजेंट इंडेफिनेट में, तो लाइक का क्या करेंगे आप, इसमें एस जोड़ देंगे, L I K E S, my husband likes tea for breakfast. Question number छत्तीस, छत्तीसवां प्रश्न देखिए, many foreign birds come to India these days, these days आ गया, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में जाएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में यहाँ क्या लगेगा? आर, और कम का क्या हो जाएगा? कमिंग, आर कमिंग. तो these days आते ही क्या हो गया? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में गया और वहाँ आर कमिंग हो गया। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, छत्तीस हो गया, सैंतीस, सी राइट, क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखें आप, she write twenty plays so far, so far किसमें जाता है? प्रेजेंट परफेक्ट में, तो प्रेजेंट प्रेजेंट परफेक्ट के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा? सी हैज, और राइट का क्या करेंगे आप? Written, W R I double T E N, she has written twenty plays so far, कि वो बीस प्लेज लिख चुकी है, बीस नाटक लिख चुकी है, तो सो फार प्रेजेंट परफेक्ट में जा रहा है। अड़तीसवां देखें, I get a letter from him ten days ago, ago आ गया, तो अगो आते ही पास्ट इंडेफिनेट में चले जाइए, तो गेट का क्या हो जाएगा? Got, I got a letter from him ten days ago, दस दिन पहले मुझे पत्र प्राप्त हुआ था।
उनतालीसवा every winter our school on a trip every आ गया एवरी आते ही प्रेजेंट इंडेफिनेट में चले जाइए कि हर सर्दियों में एवरी प्लस टाइम आ जाता है तो प्रेजेंट इंडेफिनेट में चले जाइए। अवर स्कूल गोज स्कूल यहाँ पे एक वचन है तो गो में क्या करेंगे आप? ई एस जोड़ देंगे our school goes on a trip every winter our school goes on a trip और यहाँ पे चालीसवां प्रश्न, Rohit for five years four five years आ गया सिंस फोर आ गया तो सिंस फोर आते ही क्या आ जाएगा हमारा? हैज़ बीन और लर्न का क्या हो जाएगा? लर्निंग I N G लग जाएगी। हैज़ बीन लर्निंग तो Rohit has been learning Urdu for five years तो इस तरह से ये चालीस प्रश्न हो गए। चालीस प्रश्न आपकी करेक्ट फॉर्म ऑफ़ वर्ब के हैं। अगली वीडियो में मैं आपको जो ऑब्जेक्टिव आए हुए हैं करेक्ट फॉर्म ऑफ़ वर्ब और मॉडल्स जो ऑब्जेक्टिव आए हुए हैं, उनको मैं आपके साथ सॉल्व करूँगा। बने रहिए आप मेरे साथ, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ आप शेयर कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाइए जिससे कि अपडेशन आपको मिलता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।